नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Exam Study में। अभी आपने हाल में देखा होगा कि आयोग की तरफ से यूपीएसआई की जो आंसर की है वो जारी कर दी गई है, यानी कि नवंबर से दिसंबर तक जो एग्ज़ाम हमारा कंटिन्यूसली चला उसकी फाइनली जो आंसर की है वो ऑफिशियल वेबसाइट यूपीपीआरबी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें अपलोड कर दी गई है। आप वहां पर जाकर देख सकते हैं और देखने के बाद आप अपना जो स्कोर है वो ज़रूर कमेंट करें। उसके बाद फिर हम फाइनली पता कर पाएंगे कि कट ऑफ कितना जाने वाला है। तो दोस्तों, इसमें आपको कैसे चेक करना है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आपको आंसर की कैसे चेक करनी है और कैसे सारी डिटेल आपको फिल करनी है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, मैं आपको सेम टाइम कमेंट में आपका रिप्लाई दे दूंगा। तो दोस्तों, आपको जाना है यूपीपीआरबी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसको जैसे ही आप ओपन करेंगे तो ओपन करते ही आपको सबसे पहली जो विज्ञप्ति दिखाई देगी यहाँ पर, उसमें आपको क्लिक करना है। ये दस बारह दो हज़ार इक्कीस और इसमें देखिए आप लिखा भी होगा, तो यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं कि बारह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से लेकर दो तारीख तक के तीन चरणों में तीन पालियों में जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराई गई थी उसके संबंध में यहाँ पर आप लिंक पर क्लिक करके आप आंसर की देख सकते हैं। और अगर आपका कोई भी अगर क्वेश्चन आप सारे देख लीजिएगा, अगर आपको लगता है कि ये मेरा क्वेश्चन गलत कर दिया गया है लेकिन हालांकि सही है, तो आप उसको आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। और उसमें ऑप्शन भी है कि आप किस सेक्शन में जाके आपको आपत्ति दर्ज करानी है। जैसे कि मान लीजिए आपका बेसिक लॉ वाले क्वेश्चन में आपका एक क्वेश्चन गलत है, तो बेसिक लॉ सेलेक्ट करने के बाद आप वहाँ पे जाके आपत्ति दर्ज करा सकते हैं और उसको सबमिट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके सारे क्वेश्चन उनके मुताबिक या आपके मुताबिक सारे सही हैं तो कोई ज़रूरत नहीं है आपत्ति दर्ज कराने की। ये तो हो गई आपको कैसे चेक करना है। हालांकि आपको चेक करने में अगर असुविधा हो रही है क्योंकि इस टाइम सर्वर थोड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम कर रहा है, बहुत सारे बच्चे एक साथ क्लिक कर रहे होंगे या रिजल्ट देख रहे होंगे, आंसर की देख रहे होंगे, तो हो सकता है आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही हो। लेकिन अगर आप थोड़े देर में, थोड़े देर बाद अगर आप उसको चेक करेंगे तो आप आसानी से उसको ओपन कर पाएंगे, या आप उसको कंटिन्यूसली आप उसको क्लिक करके देखते रहेंगे तो एक थोड़ा टाइम के बाद वो ओपन हो जाएगा। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, मान लीजिए दोस्तों जब आप लिंक को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको ये एक पॉपअप विंडो ओपन होगी, जिसमें से examination of sub inspector civil police के लिए यहाँ पर आप व्यू आंसर शीट आप देख पा रहे होंगे, रजिस्ट्रेशन नंबर जो है ये सारी चीज़ें फिल करेंगे और यहाँ पर इस वाले पोर्शन पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। साथ ही अगर आपका जो डेट ऑफ बर्थ है आपका, जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आप डेट ऑफ बर्थ फिल कर सकते हैं। और डेट ऑफ बर्थ फिल करने के साथ यहाँ पे आप डेट, एग्जाम डेट आपकी कौन सी है, नवंबर में या दिसंबर में, जब भी आपका डेट हो आप वो क्लिक करेंगे। साथ ही यहाँ पर जो आपकी शिफ्ट है वहाँ पर शिफ्ट डालनी है, फर्स्ट सेकंड या थर्ड टाइमिंग के साथ ऑटोमेटिक ही आ जाएगा। और यहाँ पर आपको कैप्चा, उसके बाद आप यहाँ पे सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद वहाँ पे आपको व्यू योर क्वेश्चन पेपर यानी कि एक कॉलम आएगा, आप उस पर क्लिक करते ही आप अपना पेपर देख सकते हैं।
और सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं। फोर्टी फोर्टी क्वेश्चन के बाद यानी कि एक सेक्शन वाइज आएगा, आप उसको चेक करने के बाद आप अपना नोट डाउन कर सकते हैं। और नोट डाउन करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आपका स्कोर कितना है, आप वो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा कि आपका स्कोर कितना बन रहा है, जिसके हिसाब से एक हम लोग अनुमान लगा सकते हैं कि फाइनल कट ऑफ कितना जाने वाला है। क्योंकि एग्ज़ाम काफ़ी दिनों तक चला है, उसके हिसाब से शिफ्ट वाइज हो सकता है कि इसका नॉर्मलाइजेशन हमको देखने को मिले, क्योंकि किसी शिफ्ट का पेपर काफ़ी इजी था, किसी का काफ़ी टफ था, या आप मॉडरेट बोल सकते हैं। तो उस हिसाब से जो हमारा नॉर्मलाइजेशन है, नॉर्मलाइजेशन होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बन जाते हैं। तो आप अपना फिर भी आपका जो रॉ स्कोर है आप वो मुझे कमेंट करके बताइएगा कि इतना बन रहा है, जिसके हिसाब से उस हिसाब से हम लोग देख सकते हैं कि फाइनल कट ऑफ कितना जाने वाला है। क्योंकि अभी रिजल्ट आने में टाइम है, हो सकता है कि एक से दो हफ्ते लगें, फिर भी हमको पहले से ही लगता है ना कि हमें कट ऑफ मालूम होना चाहिए कितना हमारा कट ऑफ जा सकता है। तो उसके लिए फाइनली जो भी होगा एक हम लोग अनुमान लगा सकते हैं। ओके, थैंक यू ऑल. देख के ज़रूर बताइएगा और कमेंट ज़रूर करिएगा। Okay, thank you all, all the best for all of you.